सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ कि आप सब बढ़िया होंगे। दोस्तों, आप लोग तो यह बात से पूरा परिचित होंगे कि बिहार में इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पर बिहार पुलिस कांस्टेबल का वैकेंसी आई हुई है। उसका एग्ज़ाम भी हुआ, कैंसिल भी हुआ। कैंसिल इसलिए हुआ कि उसका पेपर लीक हो गया था। दोस्तों, अब आप लोग इंतज़ार इस चीज़ का कर रहे हैं कि जो इसका री एग्ज़ाम होने वाला है वो कब तक से होगा। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन मतलब कि एग्ज़ाम डेट को लेकर जो नोटिफिकेशन है आयोग कब तक से जारी करेगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को हम बताने वाला है कि क्या सच में मार्च में एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा। कुछ लोग तो ये भी बता रहे हैं कि पंद्रह अप्रैल तक आप लोगों का जो बिहार पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम है वो सीएसबीसी आयोग के द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। दोस्तों, इन सब बातों में कितना सच्चाई है और कितना नहीं है, चलिए आपको आगे इस वीडियो में बताते हैं पूरा विस्तार से। दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि बिहार पुलिस कांस्टेबल इक्कीस या तीन सौ इक्यानवे पद पर जो भर्ती आई थी उसका एग्जाम दो हज़ार तेईस के अक्टूबर महीने में कंडक्ट करवाया गया था, जो कि परीक्षा तिथि एक तारीख, सात तारीख और पंद्रह तारीख था। दोस्तों, अब उस चीज़ को छोड़िए जो बीत गया, जो पहले कर्म कांड हो चुका है उसको छोड़ दीजिए। तो दोस्तों, हम आप लोगों को बता दें कि जो सोशल मीडिया पर जो खबरें वायरल हो रही है कि आप लोगों का जो बिहार पुलिस कांस्टेबल इक्कीस या तीन सौ इक्यानवे पदों पर जो वैकेंसी आई थी उसका एग्ज़ाम मार्च में होगा। यह मतलब कि सभी टीचर यूट्यूबर ये वीडियो बना चुके हैं। बिहार पुलिस कांस्टेबल का जो परीक्षा है मार्च में कंडक्ट करवाया जाएगा। कोई बोल रहा है पच्चीस मार्च से होगा, कोई बोल रहा है सत्ताईस मार्च को होगा, तो कोई कोई बोल रहा है कि अप्रैल के फर्स्ट वीक में आप लोगों का जो परीक्षा का आयोजन है वो कराया जाएगा। दोस्तों, ये सब लोग आप सभी को चुतिया बना रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। दोस्तों, आप लोग बता दें पंद्रह अप्रैल के बाद लोकसभा का चुनाव हो जाएगा। पंद्रह अप्रैल के बाद जब लोकसभा का चुनाव स्टार्ट हो जाएगा तो पंद्रह अप्रैल से पहले पुलिस प्रशासन जो है वो अपना व्यवस्था टाइट करने में जुट जाएगी, मतलब कि पुलिस प्रशासन व्यस्त हो जाएगी। तो दोस्तों, आप, आप ही लोग सोचिए कि ये कहाँ तक पॉसिबल हो सकता है कि मतलब अप्रैल के फर्स्ट वीक में आप लोग का एग्जाम होगा। और रही बात ये कि जब कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन अबे नहीं किया है, कोई सूचना मिल भी नहीं किया है, तो ये लोग कैसे बता रहे हैं? दोस्तों, ये लोग आप सभी को चुतिया बना रहे हैं और आप लोग आसानी से भोले भाले हैं, आप लोग चुतिया बन जा रहे हैं। आप लोगों का टाइम भी सब लोग बर्बाद कर रहा है और आप लोगों के भविष्य के साथ खिलवाड़ भी कर रहा है। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो बिहार पुलिस कांस्टेबल का जो परीक्षा है वो 99% लोकसभा चुनाव के बाद होने वाला है। तो दोस्तों, ऐसा कोई संभावना नहीं है कि मार्च में एग्जाम होगा या अप्रैल में होगा, अब सीधा सीधे लोकसभा चुनाव के बाद होगा। तो चलिए मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, पढ़ाई जारी रखिएगा और अपने टारगेट पर फोकस बनाए रखिएगा। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।